वेवर्त पुरान गनपती खंड पारवती की शिव से प्रार्थना परशुराम को देखकर उन्हें मरने के लिए उद्धत होना मारने के लिए उद्दत होना पर शुराम दोरा ईष्ट देव का ध्यान भगवान का वामन रूप से पधारना शिव पारवती को समझाना और गनेश द्रोत का प्रकट करना पारवती ने कहा प्रभू जगत में सभी लोग शंकर की किंकरी मुझे दुरगा को जानते हैं कि यह अपेक शाक्रित दासी है उसका जीवन व्यर्थ है परंतु ईश्वर के लिए तरिन से लेकर परवत परियंत सभी जातियां समान है अतादासी पुत्र गनेश और आपके शिश्य परशुराम इन दोनों में किसका दोस है इस पर विचार करना उचित है क्योंकि आप धर्मग्यों में श्रेष्ट हैं वीर भद्रकार्तिके और पारशदगन इसके साक्षी हैं भला गवाही के काम में जूट कौन कहेगा साथ ही ये दोनों भाई इन लोगों के लिए समान है यों तो धर्म निर्ने के अफसर पर गवाही देते समय सत्पुर्शों के लिए सत्रू और मित्र समान हो जाते हैं अर्थात उनकी पक्शपात की भावना नहीं रहती क्योंकि जो गवा गवाही के विशे को ठीक ठीक जानते हुए भी सभा में काम करोध लोब अत्वाभ है के कारण चूटी गवाही देता है वो अपनी सो पीडियों को नडक में गिरा कर स्वेम भी कुम्भी पाक नडक में जाता है यद्यपी मैं इन दोनों को समझाने तथा इसका निरने करने में समर्थ हो तथा अपी आपके समख्ष मेरा आज्या देना शुरुती में निंदित कहा गया है प्रभू सभा में राजा के वर्तमान रहते प्रित्यों की प्रभा का उसी प्रकार मूल नहीं होता जैसे सूरे के उद्य होने पर प्रित्वी पर जुगनू की कोई गनना नहीं होती सदा परित्याक के भैसे डड़े हुए मैंने चीर काल तक तपश्या करके आपके चरन कमलो को पाया है अता जगनात दारुन पुत्र स्ने के कारण करोध शोक और मौ के वशी भूत होकर मैंने जो कहा है उसे च्छमा कीजिए यदि आपने मेरा परित्याक कर दिया तो उस पुत्र से क्या लाब क्योंकि उत्तम कुल में उत्पन्ने हुए हुई पती व्रता नारी के लिए पती सो पुत्रों से बढ़कर है जो नारी नीच कुल में उत्पन्ने दुष्ट सभाव वाली ग्यान ही और माता पिता के दोस्ट से निंदित होती है वो अपने पती को नहीं मानती उत्तम कुल में पैदा हुई स्त्री अपने निंदित पतित मुर्ख दरिद्र रोगी और जड़ पती को भी सदा विश्णू के समान समझती है समस्त तेजस्वियों में श्रिष्ट अगनी अध्वा सूर्य पती व्रता के तेज की सोलवी कला की समानता नहीं कर सकते महादान पुन्य प्रत व्रतो पवास और तप ये सभी पती सेवा के सोलवे अंस की समता करने युग्य नहीं है उत्तम कुल में जन्म लेने वाली स्त्रियों के लिए चाहे पुत्र हो पिता हो अत्वा सहोदर भाई हो कोई भी पती के समान नहीं होता स्वामी से इतना करका दुरगा ने अपने सामने परशुराम को देखा जो निडवे होकर संबू के चरन कमलोकी सेवा कर रहे थे तब पारवती उनसे बोली पारवती ने कहा हे महाभाग राम तुम ब्रम्म वंच में उत्पने होए हो तुम्हारी बुद्धी सद का विवेचन करने वाली है तुम जमदगनी के पुत्र और योगियों के गुरू इस महादेव के शिश्य हो सती साद्वी रेनु का जो लक्षमी के अंस से उत्तम कुल में उत्पने हुई है तुम्हारी माता है तुम्हारे नाना वे विश्नु वक्त और मामा उनसे भी बढ़कर वैश्नव है तुम मनु के वंस में उत्पने हुए राजा रेनु का करेनु के तोहित रहो साद्व सबाव वाले सूर वे राजा विश्नु यश्या तुम्हारे मामा है तुम किसके दोस से ऐसे धर्श हो गए हो इस असुद्धी का कारण मुझे ग्यात नहीं हो रहा है क्योंकि जिनके दोश से मनुश्य दूशित हो जाता है तुम्हारे वे सभी संबंदी शुद्ध मन वाले हैं तुमने करुना सागर गुरु और अमोग फरसा पाकर पहले चत्रे जाती पर परिक्षा करके पुनह गुरु पुत्र पर परिक्षा की है कहा तो शुरुती में गुरु को धक्षिना देना उचित है यह सुना जाता है और कहा तुमने गुरु पुत्र के दातों को ही तोड़ दिया अब उसका मस्तक भी काट डालो शंकर के वरदान तथा अमोग वीरिय फरसे से तो चुहों को खाने वाला सियार सिह और सारदुल को भी मार सकता है जीतेंद्रिय पुरुशों में श्रेष्ट गनेश तुम्हारे जैसे लाखों कड़ोरो जन्तुओं को मार डालने की शक्ती रखता है परन्तु वो मक्खी पर हाथ नहीं उठाता श्री कृष्ण के अंस से उत्पन हुआ या गनेश या गनेश तेज में श्री कृष्ण के ही समान है अन्य देवता श्री कृष्ण की कलाएं है इसी से इसकी अगर पूजा होती है यो कहकर पारवती क्रोध वस उस उन परशुराम को मारने के लिए उद्दत हो गई तब परशुराम ने मन ही मन गुरू को प्रणाम करके अपने इस्ट देव श्री कृष्ण का स्मरन किया इतने में ही दुरगा ने अपने सामने एक अत्यंत बोने ब्राह्मन बालक को उत्पस्तित देखा उसकी कांती करोरो सूरियों के समान थी उसके दात स्वक्ष थे वो शुकल वस्त्र शुकल यग्यों पवीत धंड चत्र और ललाट पर उज्जल तिलक धारन किये वे था उसके गले में तुलसी का माला पड़ी थी उसका रूपरम मन हर था मुक परमंद मुशकान थी और वह रतनों के बाजूबंद करंकन और रतन माला से विभुशित था पैरों में रतनों के नपूर थे मस्तक पर वह मुल्य रतनों के मुकट की उज्जल छटा थी और कपोलों पर रतन निर्मित दो कुंडल जल्मरा रहे थे जिससे उसकी विशेश सोभा हो रही थी वह भक्तों का ईश और भक्त वच्चल था तथा भक्तों को बाए हाठ से श्तिर मुदरा और दाहिन हाठ से अवैं मुदरा दिखा रहा था उसके साथ नगर के हसते हुए बालक और बालिकाओं का समूता और कैलास वासी आबाल वृद्ध सभी उसकी और हर्ष पूरवक देख रहे थे उस बालक को देखकर पुत्रों तथा भृत्यों सहित शम्वों ने घबराकर भक्ती पूरवक्सिर जुका कर प्रणाम किया तद पश्यात दुरगा ने भी दंड की भाती भूमी पर लेट कर नमशकार किया तब बालक ने सब को अभिष्ट प्रद आशिरवाद दिया उसे देखकर सभी बालक वे के कारण वहान आश्यरी में पड़ गये तदंतर शिव जी ने भक्ती पूरवक्स शोडशोप चार समर्पित करके उस परिपून तम की वेदोक्त विधी से पूजा की और फिर सिर जुगा कर कान्व शाखा में कहें हुए श्त्रोत दौरा उस उन सनातन भगवान की स्तुती की उस समय उनके सरवांग में रोमांच ह पुनह जो रत्न सिंगाशन पर आसीन थे और अपने उद्करिष्ट तेज से जिनों ने सब को अच्छादित कर रखा था उन वामन भगवान से स्वेम शंकर जी कहने लगें शंकर जी ने कहा ब्रह्मन जो आत्मा राम है उनके विशे में कुशल प्रश्न करना अत्यंत विडंबना की बात है क्योंकि वे स्वेम कुशल के आधार और कुशल और कुशल के प्रदाता है श्री कृष्न की सेवा के फलोदैक से आज आप जो मुझे अतीथी रूप से प्राप्त हुए हैं इससे मेरा जन्म सफल और जीवन धन्य हो गया कृपा सागर पड़ी पूनतम श्री कृष्न लोगों के उद्धार के लिए पुन्य छेत्र भारत में अपनी कला से अवतिर्ण हुए हैं जिससे अतीथी का आदर सतकार किया है उसने मानों संपून देवताओं की पूजा कर ली क्योंकि जिस पर अतीथी प्रसन हो जाता है उस पर श्री हरी प्रसन हो जाते हैं सबस्त तीवतों में स्नान करने से सर्वस्वदान करने से सभी प्रकार के वरतों पवास करने से संपून यग्यों में दिक्षा ग्रहन करने से सभी प्रकार की तपश्याओं से और नित्य नेमित्य कादी विवदित कर्मानों श्ठानों से जो फल प्राप्त होता है वो अतीती सेवा की सोलहवी कलाकी समानता नहीं कर सकता अतीती जिसके ग्री से निराश एवं रुष्ट होकर चला जाता है उसका पुन्य निश्चे ही नष्ट हो जाता है श्री नाराएन कहते हैं नारण शंकर के वचन सुनकर जगत पती स्वयम श्री हरी संतुष्ट हो गए और मेक के समान गंबीर वानी द्वारा उन से बोले विश्टू ने कहा शिव जी आप लोगों के कोला हल को जानकर कृष्ट भक्त पर शुराम की रख्चा करने के लिए इस समय मैं स्वेत दीप से आ रहा हूँ क्योंकि इन इस कृष्ट भक्तों का कहीं अमंगल नहीं होता गुरू के कोप के अतिरिक्त अन्य अवस्थाव में मैं हाथ में चक्र लेकर उनकी रख्चा करता रहता हूँ गुरू के रुष्ट होने पर मैं रख्चा नहीं करता क्योंकि गुरू की अवहलना बतला बल्वती होती है जो गुरू की सेवा से हीन है उससे बढ़कर पापी दूसरा नहीं है अहो जिसकी कृपा से मानव सब कुछ देखता है वह पिता सबके लिए सबसे बढ़कर मानेनी है और पूजनी होता है वह मनुश्यों के जन्म देने के कारण जनक रक्षा करने के कारण पिता और विस्तिन करने के कारण कला डूप से प्रजापती है उस पिता से माता गर्भ में धारन करने एवं पालन पोशन करने से सोगुनी बढ़कर वंदनिया, पूज्या और मान्या है वह प्रसव करने वाली वसंदरा के समान है अन्यदाता माता से भी सोगुना वंदनिया, पूज्या और मान्या है क्योंकि अन्य के बिना शरीर नष्ट हो जाता है और विश्नु ही कला रूप से अन्यदाता होते है अभिष्ट देव अन्य दाता से भी सोगुना श्रिष्ट कहा जाता है किन्तु विद्या और मंत्र पदान करने वाला गुरू अभिष्ट देव से भी सोगुना बढ़कर है जो अग्यान रूपी अंदकार से आच्छादित हुए समस्त पदार्थों को ग्यान दीपक रूपी नेतर से दिखलाता है उसे बढ़कर बांधव कौन है गुरू द्वारा दीए गए मंत्र और तब से अभिष्ट सुख सरवग्यता और समस्त सिद्यों की प्राप्ती होती है पदा गुरू से बढ़कर बांधव दूसरा कौन है गुरू द्वारा दी गए विद्या के बल से मनुश्य सरवत्र समय पर विजई होता है इसलिए जगत में गुरू से बढ़कर पुज्य और उनसे अधिक प्रिय बंदू कौन हो सकता है जो मुर्क विद्या मत्त अत्वा धनमत से अंधा होकर गुरू की सेवा नहीं करता वा ब्रह्म हत्या आदी पापों से लिपाए मान होता है इसमें संशय नहीं है जो दरिद्र पतित एवं शुद्र गुरू के साथ साधारन मानव की भादी आचरन करता है वो तिर्थनाई होने पर भी अपवित्र है और उसका कर्मों के करने में अधिकार नहीं है शिव जो चल कपट करके माता पिता भारिया गुरू पत्नी और गुरू का पालन पोशन नहीं करता वो महान पापी है गुरू ही ब्रह्मा गुरू ही विश्नु गुरू ही महेश्वरदेव गुरी परब्रम, गुरुही सूरे रूप, गुरुही चंद्र, इंद्र, वायू, वरुन और अगनी रूप है यहां तक कि गुरु स्वेम सर्वर रूपी अश्वरे शाली परमात्मा है वेद से उत्तम दूसरा सास्र नहीं है, श्री कृष्ण से बढ़कर दूसरा देवता नहीं है गंगा के समान दूसरा तेरत नहीं है, तुलसी से उत्तम दूसरा पुष्व नहीं है पृत्वी से बढ़कर दूसरा चमावान नहीं है पुत्र से अधिक दूसरा कोई प्रिय नहीं है दैव से बढ़कर शक्ती नहीं है और एकादिसी से उत्तम रत नहीं है शालक ग्राम से बढ़कर यंत्र भारत से उत्तम छित्र और पुन्यस्थलों में विंदावन के समान पुन्यस्थान नहीं है मौक्षदाइनी पुडियों में काशी और वैशनवों में शिव के समान दूसरा नहीं है ना तो पारवती से अधिक कोई पती व्रता है और ना गनेश उत्तम कोई जीतिंद्री है ना तो विद्या के समान कोई बंदू है और ना गुरू से बढ़कर कोई अन्य पुरुष है विद्या प्रदान करने वाले के पुत्र और पत्नी भी नी संदे उसी के समान होते हैं गुरू की स्त्री और पुत्र की परशुराम ने अभेलना कर दी है उसी का समार्जन करने के लिए मैं तुम्हारे घर आया हूँ श्री नारायन कहते है नारत वहाँ भगवान विश्णु शिवजी से ऐसा कहकर दुर्गा को समझाते हुए सत्य के सार रूप उत्तम वचन बोले विश्णु ने कहा देवी मैं निती युक्त वेद का तत्व रूप तता परिनाम में सुक दायक वचन कहता हूँ मेरे उस शुब वचन को सुनो गिरी राज की शोरी तुम्हारे लिए जैसे गनेश और कार्टिके हैं नी संदे उसी प्रकार भिगुवन्शी पर शुराम भी है सरवग्य इनके प्रती तुम्हारे अत्वा शंकर जी के सने में बेदवाव नहीं है अदह मात्त सब पर विचार करके जैसा उचित हो वैसा करो पुत्र के साथ पुत्र का यह विवाद तो दैव दोश से घटित हुआ है भला दैव को मिठाने में कौन समर्थ हो सकता है क्योंकि दैव महा बली है अद्से देखो तुम्हारे पुत्र का एक दंतनाम वेदों में विख्यात है वरानने सवी देव उसे नमशकार करते हैं इश्वरी साम वेद में कहे वे अपने पुत्र के नमाश्टक स्तुरोत को ध्यान दे कर श्रवन करो मातह वो उत्तम स्तुरोत संपूर्ण विख्यात का नाशक है मातह तुम्हारे पुत्र के गनेश एक दंत हेरंब विख्यन नायक लंबोदर शुर्पकर्ण गजवस्त्र और गुहा गरज ये आठ नाम हैं इन आठो नामों का अर्थ सुनो शिव प्रिय ये उत्तम स्रोत सभी स्रोतों का सारभूत और संपूर्ण विगनों का निवारन करने वाला है ग्यानार्थ वाचक और ना निर्वान वाचक है इन दोनों गन के जो ईश हैं उन पर बिरंगनेश को मैं परनाम करता हूँ एक शब्द प्रधानार्थक हैं और दंत बल वाचक है अरह जिनका बल सबसे बढ़कर है उन एक दंत को मैं नमशकार करता हूँ हे देड़ दीनानार्थ वाचक और रंभ पालक का वाचक है अतर दीनों का पालन करने वाले हे रंभ को मैं शीश नवाता हूँ विग्न विपत्ती वाचक और नायक खंडनार्थक है इस प्रकार जो विपत्ती के विनाशक हैं उन विग्न नायक को मैं अभिवादन करता हूँ पुर्व काल में विश्नु द्वारा दिये गए ने विद्यो तथा पिता द्वारा समर्पित अनेक प्रकार के मिश्ठानों के खाने से जिनका उधर लंबा हो गया है उन लंबोदर की मैं वंदना करता हूँ जिनके कर्ण शुर्पो कार विग्न निवारक शुर्पा कार विग्न निवारन के हेतु संपदा के दाता और ग्यान रूप है उन सुर्प कर्ण को मैं सिर जुकाता हूँ जिनके मस्तक पर मुनी द्वारा दिया गया विश्णू का प्रशाद रूप पुष्प वर्तमान है और जो गजिंदर के मुक से युक्त हैं उन गजवक्तर को मैं नवशकार करता हूँ जो गुय सकंद से पहले जन में लेकर शिव भजन में आवेर भूत हुआ है तता समस्त देवगनों में जिनकी अगर पूजा होती है उन गुहा गरज देव की मैं बंदना करता हूँ दुरगे अपने पुत्र के नामों से सैयुक्त इस उत्तम नामाश्टक स्थरोध को पहले वेद में देख लो तब ऐसा क्रोध करो जो इस नामाश्टक स्थरोध को जो नाना अर्थों से सैयुक्त इवं शुब कारक हैं नित्ती तीनों संध्याओं के समय पाट करता है वह सुक्य और सर्वत्र विजई होता है उसके पास से विगने उसी परकार दूर भाग जाते हैं जैसे गरूर के निकट से साम गने इश्वर की कृपा से वह निश्य ही म महान ग्यानी हो जाता है उत्रार्थी को पुत्र और भाडिया की कामना करने वाले को उत्तमस्त्री मिल जाती है तदा महामुर्क निश्य ही विद्वान और स्रेश्ट कभी हो जाता है